आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ हमें ओके सब्सक्राइब करना है अगर हम यहां पर देखें हमार पास है x into under root 1 plus x square minus x अगर x common ले ले पहले outside अगर पास बचे का limit x tending to infinity x into under root of 1 plus x square minus of 1 ओके अब भी हमार पास यहां x square की terms में या x की terms में अगर हम फिर से इस के अंदर से root के अंदर से x square common लेके बाहर के निकाल दे तो यह x बाहर आ जाएगा अगर हम इसको लेकिते हैं limit of x tending to infinity x तो ऐसी बाहर है हमारा into x ना यह हो जाएगा under root 1 plus 1 by x square minus of 1 ओके अगर हम यहां से x common लेना चाहें तो इसको हम x से multiply and divide करेंगे ओके तो यह divide by x हो जाएगा तो गर हम x common लेने बाहर तो यह हो जाएगा limit of x tending to infinity x into x means x square और यह हो जाएगा हमारा under root of 1 plus x square minus of 1 by x और इसको गर हम x square को नीचे लेंगे अब ठीक है तो x square को नीचे लेंगे तो क्या होगा 1 by x square तो यह हमारा हो जाएगा limit of x tending to infinity under root of 1 plus 1 by x square minus of 1 by x and x square को नीचे लेंगे तो यह हो जाएगा 1 upon x square ओके so यहाँ आप हम देखें तो यह है हमारा okay so गर हम x की value infinity पूट करें भी so हमार पास आएगा यहाँ पे under root 1 plus 1 by infinity is 0 minus 1 by infinity is 0 under root by 1 by infinity is 0 that means अगर हमार पास है numerator is finite that is 1 and हमार पास denominator में 0 है that means यह हमारा यहाँ फाइल आंसर होगा इसका वो होगा not defined okay because यहाँ आए n टर्म दो 1 by 0 so यहाँ फाइल आंसर इस not defined okay so this is our final answer thank you क्लासिक स्टिवल से लेके NEET IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर